दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बृत का छेदरफल और बृत की परीदी की लंबाई ग्याद करना सीखेंगे तो अगर आपको ये नहीं पता कि बृत का छेदरफल कैसे निकाला जाता है या फिर परीदी क्या होती है या फिर बृत की पर्यदी की लंबाई कैसे ग्यात किया जाता है अगर आपको ये सारा कुछ नहीं पता है तो आप इस वीडियो को सुरू से लेकर अंत दख देखेगा आपको अच्छे से समझ आ जाएगा ठीक है? तो चलिए यहाँ पर ये देखें चितर दिया गया है, बृत इसकी तरजय की लंबाई 7 cm दिया गया है हमें दो चीज ग्यात करना है बृत का च्छेतरफल और इसकी पर्यदी की लंबाई हमें ग्यात करनी है ठीक है? तो चलिए सबसे पहले हम कुछ चीजे समझ लेते हैं तो देखें बृत के च्छेतरफल का फार्मूला क्या होता है हो सकते हैं आपको फार्मूला पता हो लेकिन उसका प्रयोग कैसे करते हैं वो अम लोग सीख जाएंगे इस वीडियो में तो बृत का च्छेतरफल का फार्मूला लिख लेते हैं तो R जो होता है, कीसी बिप बुरित के तरजय की लंबाई होता है। मैं तरजय और आपको समझा देता हूं. तो बुरित खीचने के बाद यहां पे कुछ ना कुछ बीच में, मतलब इन सबी के एकदम बीच में कोई ना कोई बिंदू होगा। तो इस बिंदू को हम लोग O से दर्शाते हैं हमेशा, तो यहां से लेकर इसके लाश्ट सीरे तक इसके कुछ ने कुछ लंबाई होगी, और यहां से लेकर इसके लाश्ट सीरे तक कुछ ने कुछ लंबाई होगी, यह भी लंबाई ले सकते हैं, तो यह सब लंबाई जो है न कि अगर हमें केवल तुरिज्या ही पता है तो हम इसका छेदरफल निगाल सकते हैं इसमें πाई का मान क्या होता है यहाँ पे लिख लेते हैं तो पाई का मान जो होता है वो 22 बटे 7 हम लोग लिखते हैं पाई जो है यानि कि एक अंक है तो पाई पराबर 22 बटे 7 हम लोग लेते हैं और अगर हम लोग 7 से 22 में भाग दें तो यह लगभग आता है 3.14 यानि पाई का मान हम लोग 22 बटे 7 लें या फिर पाई का मन 3.14 लें दोनों ही सही है ठीक है हम लोग 6 तरफल निकालते समय अगर पाई के जगा मान रखना चाहते हैं तो हम लोग इन दोनों में से कोई विमान रख सकते हैं और 6 तरफल निकाल सकते हैं ठीक है तो चुकि ब्रित का 6 तरफल निकालना है तो अचली हम लोग निकाल लेते हैं तो इसको लिख लेते हैं ब्रित का 6 तरफल तो बृत का 6 फल पाई और स्क्वाइर होता है तो इनके और इनके बीच कोई चिन नहीं है तो यहां पर मतलब एक गुड़ा तो यहां पर लिख लेते हैं 22 बटा साथ फिर गुड़ा इसका हम लोग 6 फल निकाल रहे हैं और इसमें तरिजा कितना है आर बराबर इसमें 7 सेंट मतलिखेगा अब यह आगे समझ में आ जाएगा तो यहां से यह हो जाएगा 22 बटा साथ फिर गुड़ा यहां पर देखे साथ का स्क्वाइर यानि कि साथ का हम दो बार गुड़ा करेंगे देखें यहां पर साथ का स्क्वाइर यानि कि साथ पर दो गात है तो हम साथ का दो गुड़ा करते हैं अब देखिए यहां पे एक साथ से उपर वाला साथ कट जाएगा 22 गुड़ा साथ बचा गुड़ा कर लेजिए 7 दुना 14 और 7 दुना 14 एक 15 यह आगया 154 अभी यह आंस्वर नहीं हुआ है चुकि छेदरफल जो होता है वर्ग में होता है तो यहां पे दे यहां पे देखिए यह पूरा जो ब्रित बना है यह पूरा ब्रित बन गया है ठीक है तो अगर हम लोग यहां पे बना लेते हैं मालेजिए कि ब्रित कुछ इस तरह से बना हुआ है ठीक है तो आप लोग इस ब्रित को जो है एक रसी की कलपना करिए मालेजिए यह एक रसी ह तो अगर हम लोग इस रसी को यहां से काट देते हैं और इसको जो है इस तरह से बढ़ा कर लेते हैं यान कि सीधा कर लेते हैं काट करके यहां से काट दे हमने तो इसको हम लोग सीधा कर सकते हैं तो यह सीधा करने के बाद इसको हम लोग माप सकते हैं कि नहीं इसको फीट से म आप सकते हैं तो इसकी लंबाई ही तो ब्रित की परिदी का लाती है यानि कि अगर इस बिंदु से देखा जाए तो यहां से लेकर पूरा यहां तक की लंबाई ही ब्रित की परिदी होती है अई होप आपको समझ आ गया होगा तो ब्रित की परिदी की फार्मूला हम लोग जा गाहिं में इस ही फार्मोल में रख देना है तो यहां पर देख मतलब इनके इंस के बीच खुंडा है वाले साथ sudah जाएगा 22 बटा साथ गुड़ा आर का मन क्या है आर मतलब तरेज्जा कितना है साथ सेंटिमेटर तो यहां पर हम साथ लिख लेते हैं अब दिखें नीचे वाले साथ से उपर वाला साथ कट गया अब दो गुड़ा 22 करेंगे कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 44 चुकि ब्रि प्रिशन देता हूं जिसको आपको हल करना है यह तो हो गया ब्रित का छेट फल अमने निकाल लिया और ब्रित की परिदी के लंबाई अमने निकाल लिया अब मैं आपको एक सवाल देता हूं लगाईएगा उसको उसका जबाब को कमेंट बॉक्स में जरूर देना है तब ही प्रेदी के लंबाई इसकी बताना आए तो देखते हैं कितने लोग सही जवाब दे पाते हैं